Hello friends, welcome to Designer Junction. मैं सचिन आज लेकर आ गया हूं फिर से एक नया क्लास, एक टिप्स एंड ट्रिक्स ही आप समझ सकते हैं, छोटा सा क्लास है। तो आज मैं जैसा कि अभी कुछ क्वेरीज आ रहे थे मेक प्रीव्यूज के ऊपर, जो जो लोग वॉक थ्रू वगैरह बनाते हैं, कैमरा एनिमेशन करते हैं, तो उनका कुछ मैसेज आ रहा था कि वॉक थ्रू वगैरह, एक वॉक थ्रू जैसे निकालते हैं तो उसका Preview, ठीक है, Preview देखने के लिए make preview option जो होता है उसके ऊपर क्लास, तो कुछ मैसेज थे उसके अकॉर्डिंग मैं इसके ऊपर क्लास बना रहा हूँ। तो अभी जैसे कि वॉक थ्रू मैंने अगर आपको दिखाऊं तो मैंने एक पाथ क्रिएट किया है और इस पाथ पे ये कैमरा मेरा ऐसा कुछ चल रहा है। अगर मैं यहाँ से प्ले करूँ तो आप देख सकते हो ये कैमरा ऐसा कुछ प्ले हो रहा है। अब इसका फाइनल रेंडर निकालने में क्या होता है, अच्छा लाइटिंग के साथ प्रॉपर फाइनल, ये लाइटिंग आप लाइव क्लास अगर आपने देखा है तो सीन आप ये वाला सीन देख रखे होगे। अगर मैं यहाँ से स्लाइडर को इधर करूँ, ये सीन आपने देख रखा होगा, लाइव क्लास में हमने इसके लाइटिंग किया था और लाइट्स को वीरे लाइट्स इस तरह से कैसे यूज करके स्पॉट लाइट का फील देना, ये सब हमने बताया था लाइव क्लास में। तो फिर हमें अभी इसी पे इस एनिमेशन को अगर प्रॉपर वीडियो आपको निकालना है इस तरह का तो आपको बहुत टाइम लग जाता है। तो उस टाइम को अब उसके बाद टाइम लगने के बाद आपको पता चले कि प्रॉब्लम है कहीं कुछ मॉडल में, कहीं कुछ जर्क आ रहा है कैमरा में, तो फिर आपको वो एक दिन का टाइम गया। तो make preview करके लोग एक पहले ही देख लेते हैं कि आउटपुट कैसा आने वाला है, देन रेंडर लगाते हैं। तो वही make preview मैं आपको बताने वाला हूं अभी। यहाँ पे आप टूल में जाओगे और टूल के अंदर यहाँ पे ये 2021 में व्यू Preview ग्रैब व्यू पोर्ट, ठीक है, Preview यहाँ पे make preview करके आता है, Preview ग्रैब व्यू पोर्ट। यहाँ पे आप create preview animation and capture still, तो आपको स्टिल निकालना है या वीडियो निकालना है। हमें अभी वीडियो एनिमेशन पूरा देखना है कि कैसा हमारा आ रहा है। तो क्रिएट Preview एनिमेशन, इस पे आप ऐसा कुछ क्लिक कर दोगे, ठीक है। जब उसके बाद आपका यहाँ पे ये कुछ ऑप्शन आएगा। इसमें अभी मैं एक अभी टेस्ट निकाला था तो इसलिए लाइट ऑन किया था, लेकिन ये लाइट और ये सब ऐसा कुछ होगा, जीरो से हंड्रेड होगा। यहाँ पे अगर आप हंड्रेड की जगह फिर थाउजेंड, बहुत ज्यादा फ्रेम है तो उतना फ्रेम तक दिखाएगा। वो डिपेंड करता है यहाँ फ्रेम आपको कितना यूज करना है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे शो होगा। इसको आप यहाँ से यहाँ Preview के टाइम पे भी कम बेसी कर सकते हो। मान लो मुझे पचास से सौ निकालना है, ठीक है, चालीस से सौ के बीच का निकालना है, तो उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा फोर्टी और यहाँ पे हंड्रेड, तो उसके बीच का फ्रेम का ही मेरा Preview दिखाएगा। तो डिपेंड करता है कितने से कितने के अंदर निकालना है। तो एफपीएस आपको क्या रखना है, प्लेबैक एफपीएस जैसे 24 एफपीएस होता है एक सेकेंड में, ये जिनको भी नहीं पता है वो एक सेकेंड के अंदर कितने फ्रेम्स आप लेते हो, एक सेकेंड में कितने इमेज होने चाहिए वो डिपेंड यहाँ पे दिखाता है। तो 30 जो होता है वो नॉर्मल वीडियोस के लिए होता है, एनिमेशन में 24 चलता है, 24 एफपीएस, तो 24 फ्रेम्स चलते हैं पर सेकेंड एनिमेशन के लिए।
और नॉर्मल जो मूवीज आप देखते हो उसमें 30 फ्रेम्स पर सेकेंड चलता है, तो यहाँ पे वो 30 फ्रेम्स दिखा रहा है आपको। आप यूज करना चाहते हो 30 तो 30 यूज करो, 24 करना चाहते हो, एनिमेशन का कुछ शॉर्ट निकालना चाहते हो 24 कर दो इसे। वो डिपेंड करता है आप जो दोनों में जो यूज करना चाहते हो आप उतना फ्रेम पर सेकेंड यूज कर सकते हो। तो ये चीजें हैं। यहाँ पे आपको परसेंटेज आपको अभी जैसे 100% है, मुझे इतना टाइम लगता है निकालने में, ट्वेंटी फिफ्टी परसेंट निकालो, नहीं क्वालिटी वाइज ये दिखा रहा है कि आपका वीडियो का क्वालिटी कितना रखना है। मुझे 25 ही परसेंट रखना है तो मैं 25% रखूंगा। चलो फिलहाल मैं 50 कर देता हूँ, आधा क्वालिटी कम से कम हो, ठीक है। नाइनटी ट्वेंटी बाई टेन एट्टी का जो रेजोल्यूशन है उसका हाफ क्वालिटी देगा, अभी 50% ही क्वालिटी निकालेगा। तो 50% क्वालिटी हो, ये सब चीजें यहाँ पे क्या क्या ऑन करना है ऑफ करना है, चलो मैं इस, इसे फिलहाल ऐसा ही रखता हूँ। यहाँ हाई क्वालिटी चाहिए, ठीक है, स्टैंडर्ड चाहिए, किस तरह का क्वालिटी चाहिए रहने दो, अभी कोई नहीं, Preview में जल्दी ही निकल जाता है तो उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता, हाई रहने देते हैं। टेक्सचर आपको चाहिए ना चाहिए चाहिए, ये सब चीजें हैं। तो ये सब चीजें आप अब यहाँ पे डिफॉल्ट शेडिंग है तो कलर्स डिफॉल्ट शेडिंग रखना चाहते हो, वायर फ्रेम निकालना है आपको, सिर्फ वायर फ्रेम चेक करना है तो आपको किस तरह का ये निकालना है, इंक है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, बाउंडिंग बॉक्स, तो वायर फ्रेम भी निकाल सकते हो यहाँ पे। तो डिफॉल्ट शेडिंग ही रखते हैं। और यहाँ पे जैसे ही मैं ये देखिए यहाँ पे फिजिकल कैमरा, अब बहुत सारे कैमरा है तो यहाँ पे आप कैमरा सेलेक्ट कर सकते हो। मेरा अभी फिजिकल कैमरा 1, मैंने एक ही कैमरा लगाया तो कैमरा 1 ही रखते हैं। जैसे ही मैं क्रिएट पे क्लिक करूंगा ये चालू कर देगा, ठीक है, make preview, preview बनाना ये चालू कर देगा, रेंडर करना, छोटा सा रेंडर होगा जिसमें आपको पूरा फ्रेम जो भी आप यहाँ सेलेक्ट कर रखे हो उसके बीच का आपको दिखा देगा कि कैसा एनिमेशन है, क्या है, ठीक है। तो अभी चलिए हम आपको यहाँ पे make preview करते हैं आप और इसको एक बार निकालते हैं, क्रिएट कर देता हूं मैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Preview निकलना चालू हो चुका है और ये हमारा कंप्लीट हो गया Preview. तो ये हमारा दिखा दिया यहाँ पे कि आपका इस तरह से छोटा सा Preview आएगा। तो ये है आपका make preview और देखिए ये अपने आप से ही चालू दिख, दिखा दिया कि ये है आपका। अगर इस तरह से आपको बाय चांस अगर वैसे तो दिखा देता है, नहीं आया तो आप यहाँ पे टूल पे जाओगे और यहाँ पे आपको प्ले Preview एनिमेशन, ठीक है, जो आपने यहाँ पे Preview बनाया तो play preview animation, save preview animation अगर आपको सेव करना है। हालांकि ये ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट्स में 2021 3ds max के अंदर वो Preview के अंदर फोल्डर में सेव होता है, अपने आप ही सेव हो जाता है। तो वहीं से ये अभी प्ले करेगा, आपको उठा के दिख, आपको दिखाएगा। तो ये देखिए वहीं से ये चला रहा है। ये देखिए आपका ये वीडियो हो गया, यहाँ से आप पॉज करना है पॉज कर सकते हो, या स्लाइडर से आप आगे पीछे करके जहां से भी आपको, तो ये है आपका वो वीडियो, ठीक है। लाइट्स वगैरह अभी मैंने छोड़ दिए हैं तो वो लाइट्स कहाँ कैसा स्पॉटलाइट आ रहा है वो दिखा रहा है आपको। चीजें अभी डार्क है बहुत ज्यादा। अगर आप लाइट्स मतलब इस तरह का नहीं चाहते हो, ग्रे ही या टेक्सचर के साथ ही लाइट्स अभी अच्छे अच्छे से Preview में लाइटिंग तो उतना नहीं दिखाता है, तो आप चाहते हो कि लाइट नहीं हो, ठीक है, आपको आपके सीन में लाइट्स नहीं हो, तो फिलहाल आप ये कर सकते हो कि यहाँ पे सेटिंग में जा करके और यहाँ से आप सेटिंग में हिडन लाइट जो है वो ऑन कर दो एंड देन आप पूरे लाइट्स को यहाँ से, मतलब यहाँ से आप लाइट ऑन कर दो, हिडन लाइट्स ऑफ ऑन करके रखो एंड देन अगर आप यहाँ हाइड कर दोगे तो वो इफेक्ट अब दिखाना चालू बंद चालू मतलब नहीं दिखाएगा लाइट का इफेक्ट। तो आपको नॉर्मल जो कलर्स आपने यूज कर रखे हैं टेक्सचर्स उसी में शो होगा। तो यहाँ पे आप आ, फिर से ओके इसको मैं बंद करूँ, टूल यहाँ create preview animation and then हम क्रिएट करते हैं। तो ये देखिए अब भी ओके लाइट्स फिर भी आ रहे हैं जैसा कि मुझे लग रहा है, तो डिलीट ही करना पड़ेगा, मुझे लगता है डिलीट करना पड़ेगा। ये देखिए फिर से इसने लाइट को दिखाया। आ, मैं अभी चाहता हूँ मान लो कि लाइट्स ना दिखे, मैं लाइट्स को मान लो डिलीट ही कर देता हूँ। टूल क्रिएट। तो अभी जैसे कि आपके लाइट अगर सीन में लाइट ना हो तो विदाउट लाइट का ऐसा कुछ आप ग्रे स्केल या टेक्सचर के साथ आप अपना सीन्स को देख सकते हो। ये देखिए, तो जैसा आपका व्यू पोर्ट पे मेनली जैसा आपका व्यू पोर्ट होगा, ठीक है, व्यू पोर्ट में मेरे सोफे पे कलर जैसा दिख रहा है वैसा दिखा रहा है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू आपका अच्छा व्यू पोर्ट को ही जो आपके व्यू पोर्ट पे जो दिख रहा है वही आपको दिखाता है। वॉक थ्रू के जो आप बनाए हो उसमें व्यू पोर्ट पे फिलहाल जो दिख रहा है वो make preview में हमारा वैसा कुछ दिखा रहा है। ब्लैक सोफा अभी व्यू पोर्ट में वैसा ही दिख रहा है तो ब्लैक ही दिखा रहा है, और यहाँ भी वैसा ही सब कुछ वैसा दिखा रहा है। तो ये है आपका preview देखने के लिए, सिर्फ फाइनल रेंडर नहीं होता है, ये एक preview आप देख सकते हो कि कैसा कुछ हमारा कैमरा एनिमेशन ठीक है या नहीं, ये सब चेक करने के लिए आपको ये वॉक थ्रू आपका ठीक जा रहा है ना, वो आपका देखने के लिए कैमरा को आप ये इस तरह से वॉक make preview करके आप देख सकते हो, देन आप, आप, आप फाइनल रेंडर निकाल सकते हो। तो ये था आपका make preview के ऊपर क्लास। जिनको भी अच्छा लगा है लाइक कीजिए, जो नए हैं वो Subscribe कीजिए ताकि आपको फ्यूचर में भी अपडेट्स मिल दे। दोस्तों को भी शेयर कीजिए, तो काफी सारे मैसेज आ रहे थे तो आप औरों को भी शेयर कीजिए, वो भी make preview करना सीख जाए। और वॉक थ्रू चलिए इंटीरियर का मैं अभी प्लेलिस्ट हमारा चल ही रहा है, उसमें हम एक दिन वॉक थ्रू भी निकालना सीखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, कोई भी क्वेरी है कमेंट कीजिए। Thank you.